हेलो फ्रेंड्स, ये मैं आज इस पौधे की प्रूनिंग करूँगी, जो ये बहुत ज़्यादा इसकी जो ये लेंथ है ना, वो बहुत ज़्यादा हो गई थी। तो ये गमले से इसकी जो टहनियाँ हैं वो नीचे गिरकर और ऐसे चारों तरफ नीचे की ओर झुक जाती हैं और ये इस तरह की ये सब फिर पौधा जो होता है वो सुंदर नहीं लगता। तो मैं इसकी प्रूनिंग कर रही हूँ, सबकी कटिंग्स कर दूँगी इस तरह से। तो फिर ये और यहाँ से नई नई ब्रांच है जो निकलेगी। तो इस तरह से मैं अब इसकी सारे की कटिंग कर रही हूँ। तो कटिंग करने से फ्रेंड्स ये पौधा है जो अपना सुंदर बन जाता है। तो इसकी मैंने कुछ दिनों से पौधे की देखभाल भी नहीं की, तो इसमें जो ये डंडियाँ हैं वो सूखी हुई हैं। तो पहले मैं इन सबको बाहर निकाल देती हूँ। कोई सूखे पत्ते होते हैं या कुछ टहनी होती है वो सूख जाती है या टूट जाती है, फिर इसके अंदर पड़ी रहती है, तो फिर वो सूख सूखी हुई फिर इन सबको मैं बाहर निकाल देती हूँ। और इसके फ्रेंड्स पर्पल कलर के इसके फूल लगते हैं। और इस मैक्सिकन टिनिया जो है ये ये पेटूनिया की वैरायटी है और इसमें बहुत सारे कलर लगते हैं, जैसे सफ़ेद कलर और जैसे येलो भी लगता है और रेड और वाइट कलर का भी फूल होता है इसका, वो भी बहुत ही सुंदर होता है और बहुत ही अच्छा लगता है वो वाला फूल। और तो इसके कई तरह के इसमें फूल आते हैं। और इस टाइम आप इस पौधे की कटिंग भी लगा सकते हो, बड़ी आसानी से लग जाती है। और इस तरह से जो ये मैंने कटिंग इसकी ली है, इस तरह की कटिंग है वो बड़ी आसानी से लग जाती है। तो आप अपने पौधे की कटिंग करके और फिर इस इन सबको आप नए पौधे भी बना सकते हो, सब कटिंग्स को लगा सकते हो और बड़ी आसानी से लग जाती है ये कटिंग। और कटिंग करना भी इसको ज़रूरी है, फिर ये पौधा भी, ये भी एक पौधा जो है अच्छा बन जाएगा, सुंदर लगेगा और और नए पौधे भी तैयार हो जाएंगे। तो इस तरह से मैंने ये बहुत सारी कटिंग काट ली है और इस तरह से सारी लटकती हुई ये टहनियाँ हैं, इन सबको मैं काट दूँगी, इतनी इतनी काट दूँगी सारों को। और ये वाला पौधा आप बीज से भी लगा सकते हो, अगर आपके पास बीज पड़े होंगे तो आप इस टाइम ये बीज से petunia की हर वैरायटी जो है वो इस टाइम इसके बीज लगते हैं, तो आप बीजों से भी पौधे तैयार कर सकते हो। और वैसे ये कटिंग से भी लग जाते हैं तो कटिंग से भी कर सकते हो।
इस तरह सारी कटिंग कर दी और ये अब पौधा ये सुंदर लगेगा और इन सब की मैं कटिंग है जो वो लगा दूँगी। तो फ्रेंड्स आप भी अपने पौधे को इस तरह से सुंदर बनाएँ और अच्छा लगेगा। और इसके फूल फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा खिलते हैं, बहुत ज़्यादा फूल आते हैं इस पौधे पे और बड़े सुंदर लगते हैं। तो आप अपने पौधे को इस तरह सुंदर बनाएँ और ये सब सूखी टहनियाँ जो बाहर निकाल दें और बड़ा सुंदर ये पौधा है, तो आप इसकी कटिंग ज़रूर लगाएँ। और आप मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और इसके है ना छोटे छोटे बेबी पप्स भी ये निकलते हैं, छोटे छोटे पौधे हैं वो भी बहुत सारे बन जाते हैं, तो इसलिए इनको भी हम अलग कर सकते हैं। पर मैं तो इसको अलग नहीं करती, इसमें जब ये सारा देखो गमला सारा भरा हुआ है पौधे से, तो बड़ा सुंदर लगता है ये।